पशिम बंगाल में मम्ता बैनर्जी की प्रचन बहुमत से सरकार बनने पर फिल्म अभिनेत्री कंगना रनोत ने सोशिल मीडिया पर टिपनी की उन्होंने भाजपा का समर्थन करते हुए आने वाले दिनों में बंगाल का हाल कश्मीर की तरह होने का दावा किया है इस पर गोरकपुर सदर से भाजपा विदायक राधा मोहंदास अगरवाल ने अभिनेत्री को आड़े हाथों लिया बीजेपी विदायक ने अभिनेत्री कंगना रनावत के ट्वीट पर रिपलाई करते हुए उन्हें मोर्ख औरत तक कह डाला बतादे कि कंगना रनोत ने बंगाल के रिजल्ट आने के बाद एक ट्वीट किया था जिसमें उन्होंने लिखा था कि बंगला देशी और रोहिंगिया ममता की सबसे बड़ी ताकत हैं जिसकी प्रवर्ती दिख रही है उससे पता चलता है कि हिंदू वहाँ ज्यादा नहीं है और आकणों के अनुसार बंगाली मुसल्मान पूरे भारत में सबसे गरीब और वन्चित हैं अच्छा है एक और कश्मीर बन रहा है जिसको लेकर भाजपा विदायक राधा मोहंदास ने कहा कि बहुत ही शर्मना कॉमेंट दिया है इस मुर्ख औरत को इतनी बेहुदी बाते कहने के लिए इलेक्शन कमिशन को इसके विरुद्ध सक्त कारवाई करनी चाहिए मैं भाजपा का विदायक हूँ और जानता हूँ कि पीमो इंडिया अमित शहा और जेपी नड़ा ने बहुत ही बड़े पन के साथ ममता बेनरजी को बधाई दी है वहीं बीजेपी विदायके स्ट्वीट के बाद कई ट्विटर यूजर ने राधा मोहंदास अगरवाल को भी निशाना बनाया बतादे की कंगनर रनोत अपनी बेबाग बयानी की वजह से अकसर चर्चा में रहती हैं इस बार उन्होंने बंगाल चुनाओं में ममता बेनरजी की जीत पर तंज कसा है इसके बाद उनके पक्ष और विपक्ष में तमाम लोग कोमेंट कर रहे हैं पंजाब केसरी टीवी के लिए गोरखपुर से रुद्र प्रताप सिंग की रिपोर्ट प्रती है हम से जुड़े रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और नए वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाएं अगर आप ये वीडियो फेस्बुक पर देख रहे हैं तो लाइक जरूर करें और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें धन्यवाद